बुलन शेयर में हुई हिंसा पर सूबे के पुर्व नोकरशाहों ने योगी सरकार के खिलाफ गुस्सा जाहिर किया है करीब 83 रिटायट नोकरशाहों ने बुलन शेयर हिंसा के एक बाद मुख्य मंत्री योगी आदित तिनाथ से इस्तिफ़ा मांगा है अपने खुले खत में रिटायड अफसरों का कहना है कि योगी आदित तिनाथ ने बुलन शेयर हिंसा को गंबिर्ता से नहीं लिया इसके अलावा वो सिर्फ गोकशी केस पर ध्यान दे रहे है गौरतलभे की पुरुनोकर शाहु का ये खत तब सामने आया है जब बुलन शेयर हिंसा की जाच SIT ने पूरी कर ली है जाच में खुलासा हुआ है कि हिंसा से पहले गोकशी हुई थी इस आरोप में चार लोगों को गिरफतार भी किया गया है अफसरों ने आरोप लगाया है कि बुलन शेयर हिंसा को राजनेतिक रंग दिया गया है बुलन सर हिंसा को लेकर उन्होंने कहा कि एक पुलिस वाले की भीड़ द्वारा हत्या किया जाना बहुत दर्दनाक है इससे राज्य की कानून विवस्था पर कई तरह के सवाल खड़े होते हैं उन्होंने अपील किये है कि इलाबाद हाई कोर्ट को इस मामले में संग्यान लेना चाहिए और हिंसा से जुड़े पूरे मामले की जाच होनी चाहिए बिरो रिपोर्ट यूपी तक